क्या आप भी अपर प्लीट्स को इस तरीके से अरेंज करते हो? इससे फिनिशिंग बिल्कुल अच्छी नहीं आती। आपको देखिए करना क्या है, सबसे पहले सारी प्लीट्स बनानी है एंड पहले वाले बॉर्डर को उठाना है, उसे सेपरेट करना है, फिर हम सारी प्लीट्स को सिक्योर कर देंगे। अब देखिए हमें अरेंज किस तरीके से करना है। अपने बॉर्डर को इस तरीके से बस एरिया पर रखेंगे और यहाँ पे एक पिन लगाएंगे इस तरीके से शेप देते हुए। जितना आप चाहो इस फैब्रिक को उतना आप ऊपर तक रख सकते हो। अब देखिए टक करते वक्त हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है, इस तरीके से पहले फिंगर से एक क्रॉस बनाएंगे, फिर टक करेंगे अपने शोल्डर पे। अब हम यहाँ पे पिन लगाएंगे और गाइस आप फिनिशिंग देख सकते हो कितनी अच्छी निकल के आई है। बस आपको इतना एक छोटा सा स्टेप करना है एंड आपकी फिनिशिंग प्रॉपर निकल के आएगी, बहुत खूबसूरत लुक निकल के आता है।
सॉफ्ट मटेरियल वाली साड़ी में Shoulder Pleats बनाने का सबसे आसान तरीका। इसके लिए देखिए हम सबसे पहले अपने पल्लू का एक मेजरमेंट करेंगे और फिर उसके बाद एक हेयर क्लिप लगा देंगे सिर्फ एक वेट के लिए। हमें इस हेयर क्लिप से कुछ और ज़्यादा काम नहीं रहेगा। हम देखिए प्लीट्स इस तरीके से बनाएंगे। मैं आपको स्लोली दिखाती हूँ किस तरीके से प्लीट्स बनानी है। हाथ को एक के ऊपर एक रख के प्लीट्स को अरेंज करते जाना है, जैसे मैं बिल्कुल वीडियो में दिखा रही हूँ आपको ऐसे ही करना है। बहुत ही आसानी से प्लीट्स बन जाती हैं और आप फिनिशिंग देख सकते हो कितना अच्छे से निकल के आई हैं। अब इस हेयर क्लिप को निकाल देंगे और पल्लू को थोड़ा झटक देंगे ताकि जो प्लीट्स हैं अपनी डायरेक्शन अच्छे से पकड़ लें। फिर हम अपने शोल्डर पे पिन अप कर देंगे पल्लू को और आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा निकल के आया, प्लीट्स कितना अच्छे से निकल के आ गई हैं। बहुत अच्छी ट्रिक है, आप ज़रूर यूज़ करें। गाइस क्या आप भी अपर प्लीट्स में फिनिशिंग इसी तरीके की चाहते हो बट आपको सही तरीका नहीं पता तो मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए आपको Shoulder Pleats का सेंटर का पार्ट लेना है और एकदम स्ट्रेट होना चाहिए ऊपर से लेके नीचे तक। फिर हम देखिए फ्रंट पे रख के इस तरीके से प्लीट्स बनाएंगे जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरीके से गाइस आपकी पतले बॉर्डर वाली साड़ी में बहुत ही फिनिशिंग से प्लीट्स निकल के आती हैं और प्लीट्स बल्कि भी नहीं होती हैं। आप देख सकते हो मैंने कितनी पतली पतली प्लीट्स बनाई हैं। अब उसके बाद शोल्डर पर टक करके इस तरीके से फिनिशिंग डालेंगे हर एक सिंगल प्लीट्स में। अब बोट नेक वाला ब्लाउज है तो इसमें अंदर से पिन नहीं लगा सकते, तो हम इस तरीके से बाहर से पिन लगाएंगे ताकि पिन एकदम सही जगह लगे। यहाँ पे पिन लगाने से ही सारी फिनिशिंग आती है अपर प्लीट्स में और आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा निकल के आया है। प्रियंका चोपड़ा का ये अपर प्लीट्स लुक मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा लगा, तो चलिए इसे रिक्रिएट करते हैं। देखिए इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें अपने पल्लू का एक मेजरमेंट लेना है, फिर वहीं हमें सारी प्लीट्स देखिए इस तरीके से बनाना शुरू कर देनी है। एंड गाइस आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे कि जो मैंने प्लीट्स बनाई है वो हमारी सारी प्लीट्स नीचे की तरफ है। आप देख सकते हो इस तरीके से आपको उल्टी प्लीट्स बनानी है ताकि जो हमारा पहले वाला बॉर्डर है ना वो ऊपर की साइड आए। फिर हम देखिए अपर प्लीट्स को इस तरीके से अरेंज करेंगे और यहाँ पे एक पिन लगा लेंगे। बस यही हमारी जो प्लीट्स हैं कंप्लीट होती हैं। आप देख सकते हो लुक कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है, फिटिंग भी बहुत प्यारी आएगा। ट्रस्ट मी इसका जो लुक है ना बहुत डिफरेंट।
ओपन पल्लू अरेंज करने की बहुत ही यूनिक ट्रिक लेके आई हूँ। रफल साड़ी में फिनिशिंग बहुत अच्छे से निकल के आएगी इससे। देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने लेफ्ट हैंड को ऊपर की तरफ करना है और ये जो आपकी राइट साइड में प्लीट्स बनेगी ना साइड प्लीट्स, इन्हें आपको ज़रूर अरेंज करना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अदरवाइज लंबे समय तक फिनिशिंग नहीं रहेगी आपकी साड़ी में। और उसके बाद देखिए ये जो हमारी हाथ पे प्लीट्स थी ना उन्हें इस तरीके से अरेंज करेंगे, एक गोल शेप में बनाएंगे, जैसे हम एक होल बनाते हैं उस तरीके से बनाएंगे।
और बॉर्डर के नीचे से यहाँ पे पिन लगा लेंगे, जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया। बॉर्डर के नीचे से लगानी है ताकि ये पिन अच्छे से हाइड हो जाए। और देखिए अब हम इस तरीके से कंगन की तरह इस साड़ी के पल्लू को पहन लेंगे। और आप साइड प्लीट्स भी देख सकते हो कितने अच्छे से निकल के आई हैं और पल्लू भी हमारा बहुत कंफर्टेबल हो गया है। और अब आप इस पल्लू के साथ कुछ भी करो, ये पल्लू यहाँ से नहीं खिसकेगा और साइड प्लीट्स भी आपकी एज इट इज़ सेट रहेंगी। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं सेमी स्लिम पल्लू टकिंग का बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। इसके लिए देखिए आपको क्या करना है, Upper Pleats अरेंज करनी है और उसके बाद राइट साइड में हम इस तरीके से एक क्रॉस बनाएंगे और इसको हम ऊपर से ही पिन अप करेंगे, जैसे मैंने वीडियो में दिखाया। अब इस पिन को हाइड करने के लिए हम अंदर से एक पिन लगाएंगे, इससे आपके लुक में बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी और लुक भी एकदम नीट एंड क्लीन निकल के आता है। आप देख ही सकते हो पिन बिल्कुल भी विजिबल नहीं हो रही है। अब सारी प्लीट्स को अच्छे से अरेंज करेंगे और फिनिशिंग देने के बाद आप लुक देख सकते हो कितना अच्छा निकल के आया है। अगर आप अपनी साड़ी के लुक को थोड़ा सा स्लिम एंड टॉल दिखाना चाहते हो तो ये वाला लुक आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। क्या आपको भी शोल्डर पिन लगाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, स्पेशली फैटी लेडीज़ को बहुत प्रॉब्लम होती है और ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड है। तो अब से आपका शोल्डर पिन लगाने का झंझट बिल्कुल ही खत्म होने वाला है। देखिए आपको क्या करना है, सारी प्लीट्स को अरेंज करना है और मेजरमेंट करना है हम कहाँ पे पिन लगाते हैं। उसके बाद हम इस तरीके से फ्रंट में ही पिन लगा लेंगे, हमें शोल्डर पे रख के पिन नहीं लगानी है। अब देखिए ये जो पल्लू पीछे की तरफ हैंग हो रहा है इसे हम पीछे की तरफ रहने देंगे। अब हम फ्रंट पे आते हैं और ऊपर से पिन लगाएंगे। ऊपर से पिन लगाना बहुत ज़्यादा आसान होता है और इजी भी पड़ जाता है हमें। और आगे की तरफ ही पिन लगा लेंगे, हमने जो पीछे पिन लगाई थी उससे हमारी पीछे की प्लीट्स अरेंज रहती हैं और बल्कि भी नहीं रहती हैं। तो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साड़ी।